नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel kissokakaarva में। मैं हूं आपका दोस्त आनंद और लेकर आया हूं आपके लिए मारवाड़ के इतिहास की एक और कड़ी। जी हाँ दोस्तों, मालदेव जी का कार्यकाल काफ़ी अच्छा था। मालदेव जी के समय में खूब किस्से प्रचलित हैं। अब आते हैं मालदेव जी के व्यक्तिगत जीवन के बारे में। राव मालदेव का प्रेम अपनी झाली रानी स्वरूप देव पर विशेष था और स्वरूप देव पर विशेष होने के कारण उसका ज्येष्ठ पुत्र राम, जो कि स्वरूप देव के पुत्र उदय सिंह और चंद्रसेन से ईर्ष्या रखता था। जोधपुर राज्य की ख्यात का कथन है, ईस्वी सन पंद्रह में राव मालदेव रोगग्रस्त हो गया और जब उसका खाट से नीचे उतरना भी कठिन हो गया तो ऐसी परिस्थिति में लाभ उठाकर राम ने अपने पिता राव मालदेव को कैद करने और स्वयं गद्दी पर बैठने का विचार किया। इस प्रकार उसने पृथ्वीराज जैतावत को अपने अंदर शामिल करने के लिए कहलाया, परंतु उस पृथ्वीराज ने इस अधर्म के कार्य में साथ देने से इनकार कर दिया। इसके कुछ दिनों बाद ही राम ने मंडोवर में गोठ की, जिसकी सूचना पृथ्वीराज ने राव के प्रधान जैसा भैरूदासोत को दी और उस राम की गुप्त अभिसंधि का सारा हाल भी कह सुनाया। जैसा ने सारा हाल ऐसे के ऐसे मालदेव को बताया, जिसने पृथ्वीराज से बहुत प्रसन्न होकर उसे आज्ञा दी कि गढ़ के द्वार पर चौकसी करो और राम को गढ़ के अंदर प्रवेश मत करने दो। उसके बाद उसने अपनी रानी लाछल दे कछवाई को उस समय तलहटी में बिछवा दिया ताकि वो देख न सके। राम जब गढ़ के पास पहुंचा तो वह फाटक पर ही रोक दिया गया। पिता से पूछवाने पर मालदेव ने उसे कहलाया कि तुम अपने साथियों को लेकर गुंदोज चले जाओ। राव की भटियाणी रानी उमादे अपने स्वामी से रुष्ट रहती थी। ये भटियाणी रानी उमादे वही थी जो जैसलमेर के भाटी लूणकरण की पुत्री थी और मालदेव और उमादे के बारे में भी अपन अगले किसी किस्से में चर्चा करेंगे। भटियाणी रानी उमादे अपने स्वामी से रुष्ट थी और उसने राम को गोद लिया हुआ था, जिससे राम के साथ वह भी गुंदोज चली गई। कुछ दिन गुंदोज रहने के बाद राम अपने ससुर महाराणा उदय सिंह के पास चला गया, जिसे उसने कई गांवों के साथ केलवा गांव की जागीर दी, जो कि राजसमंद के अंदर था, जहां वह रहने लगा। इधर स्वरूप दे ने राव से कहकर अपने पुत्र चंद्रसेन को गद्दी का हकदार नियत करवाया। इस प्रकार राव चंद्रसेन जी को गद्दी मिली और राव चंद्रसेन जी के राजा बनने के अंदर उनकी माता रानी स्वरूप दे का विशेष योगदान था।